हेलो फ्रेंड्स माइनम इस विजे यह हमार 12 टेटोरियल है एक्सल में जिसमें हम पढ़ेंगे परसेंटेज के बारे में कैसे हम परसेंटेज कल्कुलेट करते हैं देखिए अगर आप 200 का 25 परसेंट निकानना जाते हैं तो देखिए उसके लिए लिखिए is equal to फिर से बता ले केर लगाएं कि लगाएं मिल्टि पञाओए और किसका निकालना निकालना सक्थ का निकालना है जिसको स्टेक कर लिएए उधिडर कर दो आपका दिखिए 40 परसेंट अगया अगर आप चालते हैं कि जो 23 टियनक्रशonda निकाल हूं तो सबसे बेले 20 परसेंट लिखिए औयक किसका निकालना है, multiply करिए, किसका निकालना है, उसको select कर दिए, 23 का 20% निकालना है, तो देखे, 4.6 हमारा output आ गया, इस तरीके से हम percentage निकाल सकते हैं, अगर आप इन सब का percentage निकालना है आपको, तो copy कीजिए इसे, 20%, 56 का, 23 का, 23 का, 12 का निकालना है, copy कीजिए, इन सब को select कीजिए, और यहाँ पर paste कर दिए, यसी आप paste करेंगे, वैसी देखे, हर किसी का 20% आपको calculate होके, आपका answer आजाएगा, अगर आप चाते हैं कि 20 का, 200 का 15% निकालना, तो देखे, उसके लिए आप क्या लिखेंगे, आपको, इसी कल 2, आप लिखे, 15, इसको select कीजिए, परसेंट, जो भी इस कॉलम में है, अगर इसकी value मैं change भी करूँगा, तो देखे, हम क्या करना चाते हैं, जो फिर से बताता हूँ, 200 का 15% निकालना चाते हैं, तो देखे, सबसे पहले, इसको select करिए, percent का sign लगाईए, into का sign लगाईए, और 200, देखे, अब enter दबाता हूँ, तो 30 आ गया, अगर मैं इस value को change करूँगा, देखे, अगर मैं इस value को 12 करूँगा, तो देखे, output में हमारे, यहाँ पर फरक पड़े अब percentage sign को, फिर से बताता हूँ, एक बार equal to का sign लगाएंगे, select करेंगे, percentage का sign लगाएंगे, multiply का sign लगाएंगे, और जिसका निकालना है, अगर 200 का 30% निकालना है, तो यहाँ पर multiply करेंगे 200 से, और फिर enter दबाएंगे, तो देखे, आपका 30% calculate हो जाएगा, thank you for watching my video, please subscribe my channel, व याँ आफどうस आता है, ढद मुक्त करेंगे इसका निकालना हूँ, जई कहले थक्काना हूँ, जद एक बार चा जया हुत अथखे, और लित एक मेंदी आता हूँ आता जारिंगे जाना हूँ, टे वडाएंगे, भच्याएंगे, एक बार दो एक बार टे सम्स्माषण गिर द